हाई व्रीवार्ण आएब नाराश रहा फॉम साराश्वत इंटरनेश अकेडमी वापी सो डियर स्टूजेंट जैसा कि हमारा चैप्टर टेन हैलोलकेन और हैलोरी चलना है आज इसको अगे बढ़ा रहे हैं पार्ट फॉर में लास्ट लेक्सिर बात करें पार्ट थर्ड में तो हमने प्रिप्रेशन आफ हैलोलकेन स्टार्ट किया था और प्रिप्रेशन आफ हैलोलकेन की बात करूं मैं आपको उसमें दो पॉइंट बताये थे एक फ्राम एलकोहल एलकोहल से रियक्शन आफ हैलोजन एसिड पीचल 3, PCL 5 और थाउनल क्लोराइड का देन आपकर हमने यह फ्राम बीडी सी बताया बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के बाद नेक्स तू प्रिप्रेशन जो बोर्ट के रिलेटेड है उनको बता रहे हैं और दो एक्स्ट्रा होंगे इसमें तो बात करते हैं नेक्स प्रिप्रेशन की और वो है नमबर थार्ड, that is called halide exchange method. तो halide exchange method में क्या होता है? इसमें दो प्रोसेस हमें पाढ़नी है, one is called finkelstein and second is Schwarz. तो finkelstein, finkelstein reaction. finkelstein reaction क्या होता है? halide exchange का एक important part है. इसमें हम alkyl halide, alkyl halide like RCL or RBR अप्रोसे दोनुठके लंगी उडिदेस्टनिस 1-4-3-2-2-0-2-0-5-0-5-0-5-0-6-0-5-0-6-0-6-0-6-0-5-0-6-0-6-0-6-0-6-0-7-0-6-0-6-0-6-0-5-0-6-0-6-0-7-0-6-0-6-0-6-0-7-0-6-0-7-0-5-0-6-0-7-0-6-0-7-0-6-0-6-0-7-0-6-0-7-0-7-1-0-7-0-7-0-6-0-7 in presence of H-tune, means dry H-tune, C-H-3, C-O, C-H-3, gives I-do-alkane. this reaction is called Finkel-Esteen reaction, Finkel-Esteen reaction, so should it clear हो गया होगा, कि इस मेथड से हम क्या प्रेपर करने वाले हैं, So, this method is used to prepare I-do-alkane, हम क्या प्रेपर करते हैं, I-do-alkane, like reaction reform, Rx plus Nei, in presence of dry acetone, and gives Ri plus Nex, Ri plus Nex, like C-H-3, C-H-2, C-H-L plus Nei, in presence of dry acetone, C-H-3, C-H-2, I plus Nei, C-H-L, आप instead of this, हम क्या प्रेपर करते हैं, R-B-R-B प्रेपर कर सकते हैं, तो यहाँ पर Rx का मतलब हो गया, आप इटलाइस कर सकते हैं, R-C-L and R-B-R, means R के वैलो अलकाइल गूप, चेंज करते हैं, कर्बन, सेकंड रेक्शन इसमें हैं, स्वार्स रेक्शन, स्वार्स रेक्शन, स्वार्स रेक्शन के लिए, इस मेथर्ड और इस रेक्शन, हम इस से फ्लोरो अलकाइल बनाते हैं, अब फ्लोरो अलकाइल की बात करूँ मैं, तो रेक्शन क्या होता है, R-X का होता है, वेर रेक्शन इस इकल तो वाट, क्लोरीन, ब्रोमीन, आइडीन, तीनों हैलोजन आटम ले सकते हैं, रेक्शन होता है, मेटल फ्लोराइड के साथ, जब मेटल फ्लोराइड के साथ रेक्शन होता है, तो इस्टूडेन बनता क्या है, यहां बनता R-F plus M-X, अब यहां पर M-F क्या है, मतल अब मेटल फ्लोराइड हम क्या लेंगी इस्टूडेन, तो मेटल फ्राइड होगा हमारे पास AGF AG2F2 COF 2R3 clear SB F3 अब नमबर आफ हैलाइड से हम इतलाइज कर सकते हैं आपर मेटल फ्राइड कोई भी पूट करके हम फाइड कर सकते हमने राइड कर दिया CH3 CL प्लस AGF क्या बनेगा यहापर AGC L plus CH3 EF that is the fluorovalkan so this was is called Schwarz reaction to Schwarz reaction क्या होता है Finkielstein that method है रिटाइड for preparation of Ido and fluorovalkan and this is the part of halide exchange why is it called halide exchange because one halogen atom now replaced by other halogen atom सो देरफे इस काल है राइड एक्षेंज मेतर इस तुडेंगे इस प्रिपरेशन के बाद हम बात करेंगे नेच्ट एड लास्ट एक अडिन टू अगर हम जाएं बोड के पॉइंट आभी से तो अगला प्रोसेस हमा रहा है है फ्रम हाइड्रो कार्बन फ्रम हाइड्रो कार्बन में बहुत सब्सक्राइब से आप हम कुछ मार्क हो नहीं है एंटी मार्क हो नहीं है और रूल से रिलेटिट पॉइंट भी बताएंगी तो इस्टुटेन करेंगे आप हाइलाइट फ्रम हैलो अलकेन में तो नमबर फोर फ्रम हाइड्रोकार्बन हाइड्रोकार्बन से अगर बात करें तो पहला है अलकेन हाइड्रोकार्बन अगर हम अलकेन हैड्रोकार्बन की बात करें आप हाँ तो लाइट CH4 हमने अलड़ी स्टेडी कर चुके हैं स्टेंडर एलेवंत में इन प्रिजिंस आफ UV लाइट ना गिफ CH3CN plus CHCl that is the chloro-methane now chloro-methane CH3Cl further if to the Cl2 present in similar condition now gives CH2Cl2 that is the halol-k so in this way आप इसको complete करते जाएंगे now CH2Cl2 plus Cl2 and gives what is this now CHCl3 by-product is CLF वापस इसमें Cl2 add करेंगे similar condition तो हमें क्या मिलेगा CCL4 मिलेगा by-remode of HCl so halogenation of alkyne अगर by chlorine presence of sunlight start होता है as we know that now यह reaction तब तक चलता है student जब तक one by one सारे hydrogen replace now by halogen atom that is called halogenation or chlorination of alkyne reaction so alkene का halogenation करा रहें other reaction भी है like CH3 CH2, CH3 तो यहां पर अगर chlorine का रहे है in presence of similar condition तो हमें क्या मिलेगा CH3, CH, CL, CH3 plus CH3, CH2, CH2 and CL so one chloropropane and second had two chloropropane that's all so यहां पर pointer one chloropropane, two chloropropane means यह जो पनाएगा that is major quantity and that is minor quantity percentage इसका action ज्यादा होगा क्योंकि हलोजन जिस कार्वें पर लगा हो secondary carbocatine है और secondary carbocatine more stable होता है student order of carbocatine क्या 3rd degrees greater than पढ़ा होगा आपने student 11th में इस पॉइंट को care करें हम तो यह रहा टासरी पर यह रहा है आपका क्या secondary carbocatine और यह रहा क्या primary carbocatine और यह रहा है तो order of utility यह है तो जिस हलोजन अगर टासरी कार्वन से लगता है अलके सब्सक्राइशन में तो सबसे ज़्यादा stable compound होगा more proportional बनेगा so in this way हम number of alkaline utilize करते हैं और यहां product बनाते जाते हैं clear next point पर यहां पर जाएंगे तो second है from alkaline hydrocarbon alkaline hydrocarbon से अगर हमें बनाना prepare करना है hello alkaline तो सब addition होते हैं according to marconi corals into marconi से भी कर सकते हैं marconi से करेंगे तो पहले तो symmetrical पर अप्ली केबल नहीं है symmetrical पर अप्ली केबल नहीं तो CL2 का हमने addition क्या CCL4 हो गया right और यहां पर क्या बनेगा visional dihalide बनेगा visional dihalide मलब आने वाले halogen atom दोनों-दोनों कार्बन transition carbon patch हो जाएंगे यह visional halide है क्या नहीं में इसका one two dichloro ethane one two dichloro ethane हो गया अब यहां पर जब अंसमेटल अलकीन लेंगे तो यहां पर यहां से हम chlorine right करेंगे अच्छा है यह rules कहां पर अंसमेटल अलकीन है नहीं है यहां पर कोई rule इसका applicable नहीं है तो CH3 direct halogenation है तो मैं इसको erase कर दे रहा हूं student doubt में ना है कि इस पर applicable है then is what visional dihalide but यहां पर from alkyne में दो reaction होते हैं कैसा होता है एक by addition of dihalogen और एक by addition of halogen acid तो यह पहला पार्ट जो है ना इसका इसको हम write कर सकते कि addition of x2 जो visional dihalide बना रहा है कोई भी रहेगा अच्छा दूसरा पार्ट अगर हमें बात करें आपको तो second part इसी का है from alkyne में addition addition of hx halogen acid addition of hx means halogen acid की बात करूं में आप आप तो points क्या होगा अगर अगर symmetrical alkyne है तो no doubt कोई फिक्ट नहीं है अपको यह hcl right कि हमने और यह कर्वट हो गया कि में CH3 CH2 CL में बड़ यह अगर यह आं से मेट कल उटलाइस करते हैं तो फिर क्या होगा यह hcl है तुजिन साथ यह जो compounds है यहां पाँ और marconic alkyne के हिसाब से जाएंगी तो यह जो more electricity atom है वो कहां जाएगा that having less number of hydrogen according to marconica 4 when asymmetrical alkyne combined with the halogen acid then the more electricity part of the halogen atom attached on that double bonded carbon atom having what is this having less number of hydrogen so rules के carding major product यहां होगा CH3 CHCL and CH3 minor product इसमें बनेगा CH3 CH2 and CH2 CL that is the major proportion और यह है minor यह compound हो गया इसमें और भी होता है एक hydrogen shift reaction भी होता था है hydrogen shift reaction इस्टोडेन उसको भी हम लोग देखेंगे like यहां पर देखेंगे CH3 है हमने double bond लगाया आप और यह CH2 CH हो गया और यह CH3 हो गया अगर मैं बात करूं यहां पर इस reaction में halogen acid का addition तो होगा क्या रूस के carding chlorine को यहां जाना पड़ेगा clear हम इस points को देखें तो इसमें यहां पर जाना पड़ेगा और reaction क्या होगा CH3 C CH3 CL and CH2 and CH3 that is right second product के probability जो बनेगी CH3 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 and CH3 that is the major part and this one is minor but you know यहीं पर एक दूसा reaction होगा जिसमें हम बात करेंगे hydrogen shift reaction क्या होता है तो इसमें हम hydrogen shift reaction क्या होता है CH3 हमने यहां write कर दिया CH3 फिर यहां पर write कर दिया हमने like edition यहां पर करा रहे हम और रूल्स हो गया यह double bond CH1 CH2 so यह compound होगे हमारा और हमने यहां पर आप बात करते हैं hydrogen shift reaction क्या होता है अगर हम यहां पर यह double bond है और इसमें addition हम HBR कराएं और रूल लगा दे यह anti-marconi आपको पता ही है anti-marconi को रूल्स क्या है यह peroxide के presence में होता है अब peroxide के presence में जब होगा तो प्रोमी नहां जाएगा तो हमारा product बनेगा CH3 CH CH3 CH2 2 and BR अब matter यह है कि यह less stable primary है और इसके बाजू में तरसी carbon है तो यहां से reaction shift हो सकता है हेलोजन और hydrogen के बीश में exchange होता है अब ही हो गया addition of HX अब next point पर जाएंगी यह addition of देखो मार्कोनी एंटी मार्कोनी और डारेक्ट हैलो जनेशन में बिशनल डाय हलाइड यह हैलो अलकेन के preparation के method हो गया अब हम बात करेंगे तो अलकेन अलकेन हो गया अब थार्ड है फ्रॉम एरोमेटिक हाइडो कार्पन फ्रॉम एरोमेटिक हाइडो कार्पन और नेक्स में प्रेशन की बात करें होगे हैलोरीन की उटलाइज कर रहे हैं हम फ्रॉम एरोमेटिक हाइडो कार्पन हाइडो कार्पन में यह भी पार्ट है स्टुडेन हमारी तो हमने अलकेन से कराया अलकेन से कराया मार्कोनी एंटी मार्कोनी हाइडोजन से रेक्शन भी डारेक्ट हैलोगनेशन अगर हम जाएं तो बेंजीन हमने ले लिया कि बेंजीन कामने प्लोरीनिशन करा दिया अब यहां पर या तो अप्सल्ण लाइट अप्रलाइज करो या तो हई टेंपरिचर यसकरो और केर्टिस क्लोग या फिस यल्य थी दोनों फेज्ट में एक similarities है कि यह chlorobenzene मना रहा है बाई रोलाफ यह से हैं कंपाउंड हमारा क्या है chlorobenzene है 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 दूसरा पॉइंट यह है लाइक यह सेलाइट में भी हो सकता है यह अफिसियल तो इस कैटलिस में हो सकता है लेकिन अगर कोई side chain compounded toluene एक compound हो गया हमारा toluene अब इसके दो रेक्षा केर करेंगे दोनम डिफ्रेंस क्या है क्योंकि बहुत confusion आता है लोगों कुछ पर तो इस रेक्षन के लिए जाओं मैं तो इस यह बेंजी अगर यूवी लाइट रूज कर रहे है क्लोरीन है तो हमारा प्रोड़क्ट यह वो क्लोरोटालीन एंड पी क्लोरोटालीन बट अगर मैं यहां पर यह फी-C-L-3 कैटलिस लूँ और C-L-2 एड़ करूँ तो हमारा प्रोड़क्ट क्या जाएगा यह राय फी-C-L-3 का अगर मैं यहां क्लोरीन एड करूँ और यूवी लाइट रैड करूँ तो सब्टिट्विशन रिएक्शन बेंजीन पर इजली नहीं होता क्योंकि है रेजिनेंस के वेस्ट से पास्ट डबल बॉन है तो इसका साइट से इनका होगा और बनेगा क्या इस आपिशने मेंज फिनाइन वालब क्लोरो फिनाइन मीथेन तो यह कंपाउंट्स हो गया है अब रही बात प्रप्रेशन की तो यह पॉइंट्स हो गया है अब आउट दा वाड़ इस हैलो अलकेन एन हैलो और इन यह इनका प्रप्रेशन हो गया हम देन आपनो हम बात करेंगे प्रप्रेशन आफ तो यहां पर फिट है बाई हंस हंस डी का रिएक्शन हंस डी का रिएक्शन हंस डी का रिएक्शन हंस डी का रिएक्शन जो है यह टेक्सुक का पार्ट नहीं स्टूडिंट ध्यारक्राइस को हम इसके लिए क्या करेंगी कौन सा प्रप्रेशन होता हंस डीकर का अगर हम देखें यहां पर तो इसमें कोई भी सिल्वर सॉट ले लेते हैं, सिल्वर सॉट लेने का मतलब लाइक आर सी डवल ओ एजी, जैसे सिल्वर एसिटेट, मिथाइल एसिटेट हो गया, कुछ भी हो गया, इसका रियक्शन हम कराते हैं, बी आइटो से, इन प्रिजिन साथ, सी सील फो, तो हां स्रीकर रियक्शन क्या है, यह आइटो ले लो, बी आइटो ले लो, शम्धिन, कुछ भी, तो इस रियक्शन में बनता क्या है, आर बियार, that is, हैलो अलके, प्लस हमारा यापर पॉइंट बनता क्या है, सी ओ टू प्लस एजी बियार, that's all, इसी रियेजेंट में यही रियक्शन अगर मैं आपको बता दू, कि आइटो से कराओं, रियेजेंट से यही रेखां, मनलब आर सी डबल ओ, अजी, प्लस आइटो ले लियार, टू मॉल ले लिया इसका, और यह कैटेस भी यही है, हमने इसका reflect कर दिया, तो यह reaction हमें ध्यार रखना है क्या points है, अगर हंस्रिकर reaction की बाद ने तो वन मॉल लेना ही, अगर टू मॉल ले लिया तो फिर, आपका हैलोल के नहीं बनने वाला है इसे वाट देते हैं हम सीमोन नोनी डियक्शन तो इस चीज को क्या करना हमें मोल स्पार लास्ट एक्रिप्रिशन जो नहीं है टेक्स्टूक में राश्टिक प्रोसेस तो हमारा बोड की पॉइंट आप इससे पॉइंट कंप्लीट हो गया है यह दो पॉइंट्स है कभी-कभी अबज़क्टी में मिल लाते हैं ऐसे गुजकट की एक्जाम में भी मिल सकते हैं इसलिए इनको बता दिया गया है आपको राश्टिक प्रोसेस इसमें क्या करते हैं हम बेंजीन लेते हैं क७ी-क्तिक इसमें अध्यरीो powderuing इसे बेंट्स दिया है मिल सatyольनियरो के अफरेण घवड़क्रोर्ण दियुजक्ड मिल cured created तन्सक्रों और समझाओं झारा कभी काप्रोड़क्स आपको इसलिए परिफिक पर्पाइश्रिय। न् measurable प्रिप्रेशन आफ हैलो एलकेन एन हैलो औरीज हमने आपको टेबल डॉक एया आप वहां से देख सकते हैं प्रिप्रेशन आपको राइट करें हमाप फ्राम एलकोहन हमें रियक्षन याद होने चाहिए फ्राम एलकोहन जिसमें लुकार्ट टेस्ट आया पी-एक्स-3-P-5 का करेक्टी ओर्डर है है हैलो एन इस ते नहीं बनाते है उसका भी मिनी बताया है मैंने डार्जन प्रॉसेज बेंजीन डार्जन प्लाइट का है देन हमने पढ़ा यहां पर रहा है फ्रम BDC बेंजीन डार्जन इंप्लाइट जिसमें सैंडमेयर, गेटर मैन, बल्जिसकी मैन क्या है and KIC, फिरम आुब्ने पढ़ा क्या है, हालाइट उस्टीन ऑच्ष्टी इंद हमने जिस पोइंपर इस्टीस ब्रॉसेज चला आप्र हम है क्या है हम है हम का राज्टिक बात करें तो रास्टिक ब्रोसें सीडिस्ट्यल मेः प्रॉसेजिटल मितओं कीं ग्लिया है सब्सक्राइब करेंगे तो जरूरी है इनको भी करना यह मैंने अलड़ी राइट कर दिया आपको आपको आपका टाइम सेव करने के लिए तो यह सब पॉइंट से लिखा किया है कि द्रॉड़ दर इस्टेक्टर आप मेजर प्रोड़क्ट की नीच आप फालॉइंग रिएक् किरी मेजर माइन भूइन रहर केस में आइंगे नहीन तो मेजर माइन जब जहां पर क्ष स्ट्रॉइघ के लिए ऱगी और वो बताया जाए कि क्लिया मेजर प्रोड़क्ट नीच को देखता क्या पिंडाल है और धियनएल् सोसी में ल-टुई क्या अपको रिएक्शन देख रखर इसको सॉल्व कर सकते हैं तो यह जो points है इसकी reaction के बाद हमारा बनता है क्या points यह है यह रिप्लेस करेगा यहां पर अल्कॉल को बनाएगा क्या chlorobenzene plus SO2 plus CSCR यह base होता है वो कौन होता है parodine आपको complete करने के लिए आज सकता है बोड में तो parodine base के यही reaction होता है next point है यह और yes नहीं हूँ मलब sunlight के presence मोरा तो मैंने पहले बता दिया कि यह free radical substitution reaction देता है और benzene का जो substitution reaction है वो काफी tough है क्योंकि resonance बनाता है resonance बनाने की विज़े से यहां पर यह reaction होता नहीं है benzene पर तो मतलब bromine या तो यहां जाएगा या तो यहां जाएगा अब matter यहां पर लिए कि दोनों जगें जाकर hydrogen को replace करके bromine क्या करता है place gain कर सकता बट देखो यहां यह mention किया है major product और वो भी mono single बताना double comment highlight नहीं करने तो major कौन होता है major product जब halogen carbon टरसरी carbon पर लगता है तब होता है second secondary पर लगता है और primary पर लगता है तो फिर यहां पर अब reaction देखें यहां पर अब यह secondary carbon हो यहां जाएगा bromine तो minor यहां जाएगा तो major और यहां NO2 पर कोई replacement नहीं है so that is the major product of free radical substance reaction that occurred between bromine and this compound in presence of sunlight clear in presence of sunlight तो यह product हो गया that is the देन आप टाओ इसल नमर थार्ड रेक्शन की बात करूं मैं तो यहां heat energy दे रहे हैं और हमें यहां पर substitution reaction दिखाना है तो वापस मैं आपको बता दो कि इसल एक substitution reaction देगा बट matter यहां पर यह है इस्टूडिन replace कॉन OAH होगा यह होगा यह होगा यह होगा दोनों इस चैप्टर में आपको बताया कि जब यह सेल का reaction है इसनाल इतनाल कोई भी ऐलीफैटिक अलकोष से होता तो आशानिस reaction होता है बाट अरोमेटिक अलकोष से नहीं होता है मतलब इस reaction में OAH जो है बेंजीन से टेश है और बेंजीन के अंदर clear है कि तीन double bond है और इनके rotation से होती है produce का resonance resonance जब structure पांच बनती है तो उसमें आपको बता दो कि इन short time यह double bond यहां आता है तो मतलब जो OAH ग्रूप बेंजीन से डारेक्ट अटाइच है वो कैसा है रेजनिस बना रहा है पार्सेल डबल बॉन्ड है लेकिन जो OAH एलिफेटिक कार्बन के से अटाइच है सिंगल कार्बन से ही मैं आपको बता दो कि उसमें कोई रेजनिस नहीं है जो रेजनिस बनात सेटेबल होता है तो इसरीटिस ऊचले डबल डिफेट जसमें जो रेपलेस नहीं कर सकता किसको रेजस करेगा इसको करेब इसको करी मैं इसको नहीं कर सकता और मैंने राइट कराया तो यहीं रेजनिस और यहाँ पर बनेगा शीर Isaiah लिए प्रोड़क्ट अब बात करेंगे हम इस रेक्शन की मैटर यहां पर यह कि यह डेल्टा का साइन है और हमें यहां पर क्या करना है एडिसन यह चाहिक एडिसन होगा हीट एनरजी की प्रेजिंस पे तो यहां किसका रूल लगेगा और मार्कोणि मार्कोणिक अक्याडिटिंग डबल बांड का जो कंपाऌन है किसी रिएजिंट से यह करता है ऊसे रिएजिंट का इलेक्ट्रो मेंगेस पार उस कारबन से लगता है जिस कारबन पे मिनिमम accents हाई सओन हो तो iodine कहा जाएगा, यहाँ पर आएगा, अब अब product बनेगा क्या, CH3 है, यह हो गया, compound, यहाँ हो गया iodine, यह हो गया, that's all, यह single bond बने हो गया, तो that is the major product, तो जितने भी यह complete reaction दिये हैं, student, वो हमने जो method पढ़ाया, OC के base पर है, and, next point, so student, इस पॉइंट के बाद बात करेंगे, यह दो reaction की, जहाँ पर write के आगया, CH3, CH2, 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 BR, RNAi, तो इस सीधी सीधे दे दिख रहा है, कि हमारा reaction जो है, वो fincalistrine है, और fincalistrine, आज अभी हमने पढ़ाया, इस point में देखा जाया, तो यह क्या होता है, हम यहाँ पर लेते हैं, dry acetone, और इस reaction में, हम बात करेंगे, CH3, CH2, CH2, N, I, plus, यहने, BR, that's all, अब, next point, बात करें, UV light, तो जैसे ही, अगर मैं इसको हटा दू, तो यह product, केर करना, अगर मैं यहाँ पर heat energy दो, तो और मैं यहाँ पर product लीख हूँगा, क्या, bromine, bromine, bisnil form हैगा, दोनों, but, UV, मतलब, यह देता आपको, क्या, free radical, free radical कहा देता है, substitution reaction, जो हमने preparation of halolkane, write कराया है, from alken hydrocarbon, with halogen, वो free radical substitution reaction है, और free radical substitution reaction में, हमें saturated bond पर होगा, तो यह bromine यहाँ करेगा, यहाँ करेगा, बट इस प्राटाइश नहीं होगा, तो product हमारा है हम बनेगा, क्या, bromine, plus, HBR, अगर यह नहाँ होता, UV light, तो हमारा product यह होता, so, student, हम बात करें आपको, preparation of halogen, halogen के बेस पर एक कुछ common reaction थी, जो टेक्शो के index example ही है, तो आप इनको देखेंगे, इनके बेस पर और भी है points, तो आप solve करेंगे, clear, so, next point की बात करेंगे, वो भी reaction, preparation of halogen से related है, and then आपना properties पर चलेंगे, तो preparation of halogen में, जो point है, इसके बाद next point आपर write कर रहा है, क्या, कि draw, draw name आप दो, draw, and name of all monochloro, monochloro product that aspect to obtain by chlorination of 2-methyl-pentane, 2-methyl-pentane, और reaction होगा, free radical substitution reaction, हमें 2-methyl-pentane के, substitution से, वो सारे product, find करना है, उनका naming भी करना है, so, student, पहले 2-methyl-pentane की बात करते है, 2-methyl-pentane है क्या, CS3 है, CH है, CS3 है, CS2 है, CS2 है, और CS3 है, यह हमारा compound हो गया, और हमें करना क्या है, इस compound का chlorination कराना, chlorination से कितनी product बनेंगी, मैं बोलना हूँ कि, chlorination मैं नहीं कराया, और free radical substitution, महलब sunlight के presence होगा, पहला कहा सकता है, पहला product यहां सकता है, जब substitution होगा, यहां भी कराएंगे तो semi रहेगा, यहां कराएंगे तो दूसरा आजाएगा, यहां कराएंगे तीसरा आएगा, यहां कराएंगे fourth आएगा, और यहां कराएंगे five, मतलब one time chlorination, अगर हम करा रहें तो यहां प्रोड़क की प्रोड़विल्टी एक दो तीन नहीं टोटल पांच दिख रही है क्योंकि पांचों जगया क्लोरिन लगेंगी तो प्रोड़क का नेम डिफरेंट आएगा प्रोड़क को बनाते हैं यह हमने दूसरा प्रोड़क बना दिया यह तीसरा हमरा क्लोरिनेशन रेक्षन हो गया यह फोर्थ हो गया और यह हो गया फेप्थ और इनकी नेमिंग करते हैं तो पहले पर हमने यहाँ पर लिया है तो हम राइट करेंगे इसका क्या कि CL, CH2, CH, CH3, CH2, CH2 and CH3 1, 2, 3, 4, 5 हम लिखेंगे क्या 1 क्लोरो, 2 मिथाइल, what is? पेंटेन 2nd, 2nd का होगा यहाँ से रेप्लेश होगा और प्रोड़क्ट होगा CH3C, CH3Cl, CH2, CH2 and CH3 So then, नेम होगा क्या 1, 2, 3, 4, 5 क्या लिखेंगे? 2 क्लोरोम, right? 2 मिथाइल, पेंटेन Next point पे जाएंगे जब थर्ड प्रोड़क्ट, यहाँ क्लोरीन आएगा और यहाँ का हड्रोजन रेप्लेश करेगा Student तो CH3, CH, CH3, CHCl, CH2, CH3 अब काउन्टिंग का प्रोसिजर हम राइट करेंगे क्या होगा? इधर से भी थर्ड पर इधर से भी थर्ड पर तो 1, 2, 3, 4, 5 यह लोकेंट से दोनों पास में आजाएंगे तो 3 क्लोरोम, 2 मिथाइल, पेंटेन Next की बात करेंगे number 4, number 4 पर क्लोरीन इसको रिप्लेश करेगा और प्रोड़क्ट होगा CH3, CH, CH3, CH2, CH, CL and CH3 1, 2, 3, 4, 5 क्या लिखेंगे? 2 क्लोरोम, 4 मिथाइल, पेंटेन यहाँ बात करेंगे number 5 तो last पीज आएगा और आएगे मेफरोक्ट बनी का CH3, CH, CH3, CH2, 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 CL 1, 2, 3, 4, 5 1 चलोरोम, 4 मिथाइल, 4 मिथाइल, पेंटेन So that is the five product obtained by monochlorination of what is this? 2 मिथाइल, पेंटेन तो हमें जो मिलते हैं यह five product student आप देख सकते हो numbering हमने कर दिया प्रोड़क्ट भी राइट कर दिया तो preparation आफ हैलो अलकेन आरिन के बेस पर यह number of reaction से दो हमने आपको एक्जाम्पलिट एक solve किये हैं आप भी इसी terms के जब भी unknown association आएंगे आप preparation जो मैंने पढ़ाया उसको देखो उसको read करो perfect package से and then after उसको solve करो so आज part 4 means lecture 4 में chapter 10 के preparation complete हो गए कुछ हमने example भी दिये हैं आपके समझने के लिए and then after आप next part में जब आएंगे part 5 में तो lecture number 5 में वहां हम बात करेंगे physical chemical properties of hello alcan and hello are in so आज के लिए बस इतना student thank you